हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एनिमल टिश्यू में डिस्कशन करना चाह रहे हैं। इसके पहले आपने प्लांट टिश्यू, इसके डिफरेंट टाइप, इनकी पोजीशन, इसमें डिफरेंस जान लिए। अब टिश्यू चैप्टर में एनिमल टिश्यू, प्लांट टिश्यू पढ़ना था, तो प्लांट टिश्यू हो गया। एनिमल टिश्यू से मतलब है the tissues present in the body of animal are called animal tissues. Animal tissue specially division of labour के लिए आए, अलग-अलग वर्क करने के लिए। जैसे हम कहते हैं बॉडी में मूवमेंट क्यों होती है, ब्लड भी एक टिश्यू है, वो ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प क्यों कर लेता है, इंटेस्टाइन की वाल से एब्जॉर्प्शन क्यों हो जाता है, ये हर जगह से क्यों नहीं हो पाता। ट्रांसपोर्टेशन के लिए ब्लड बढ़िया वर्क अपना कर लेता है, तो अलग-अलग वर्क के लिए अलग-अलग टाइप के टिश्यू पाए गए। क्यों? क्योंकि वो स्पेशलाइज्ड टिश्यू सेल से बने होते हैं और जैसा वर्क करना होता है उसकी सेल्स उसी वर्क के अकॉर्डिंग ही शेप और साइज ली रहती हैं। तो स्पेसिफिक टाइप की सेल्स का एक ग्रुप जो किसी पर्टिकुलर वर्क को परफॉर्म करता है उसको टिश्यू कहा गया। अगर ये एनिमल बॉडी में है तो आपने एनिमल टिश्यू कह दिया। तो एनिमल्स डिफरेंट टाइप के हैं, इनमें डिफरेंट बॉडी पार्ट्स हैं, लेकिन अगर टिश्यू लेवल पर डिफरेंट एनिमल की स्टडी करें तो बॉडी के डिफरेंट पार्ट में जो डिफरेंट टिश्यूज हैं उनको मेजर कैटेगरी के बेस पर चार ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं। Are you can say there are four type of animal tissues in all the animals are organism of kingdom Animalia. Animal के अंतर्गत जितने हैं उनमें चार टाइप के टिश्यू हैं। First epithelial tissue, second connective tissue, fourth third muscular tissue and fourth nervous tissue. अब पहले बेसिक चर्चा इसकी कर लेते हैं, फिर हम चर्चा करते हैं स्पेशली दो टिश्यू की। आज एपिथेलियल और कनेक्टिव टिश्यू के बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले मेजर जान लीजिए क्या है। एपिथेलियल टिश्यू जो बॉडी की या इसके डिफरेंट पार्ट की सरफेस बनाता है उसे एपिथेलियल टिश्यू कहते हैं। इसका मेन काम प्रोटेक्शन है, ये अलग बात है। अलग-अलग बॉडी सरफेस में कुछ वर्क एडिशनल होते हैं, उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा मॉडिफिकेशन भी रहेगा, लेकिन मेजर पोजीशन और फंक्शन आपने जान लिया। मेजर पोजीशन अगर देखें तो सरफेस बनाएगा, और चाहे वो एक्सटर्नल सरफेस हो या इंटरनल। जैसे हम नाक की स्ट्रक्चर में देखें, यहाँ दो सरफेस हो गई, एक बाहर से एक इसके अंदर होल आप देख रहे हैं, तो इनर की भी जो लाइनिंग होगी, इनर लाइनिंग भी, यानी इनर सरफेस आउटर दोनों जगह एपिथेलियम है। ऐसे कनेक्टिव टिश्यू जैसा नाम से ही पता है, ये बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स को आपस में कनेक्ट करता है। और मस्कुलर टिश्यू ये मूवमेंट में हेल्प करता है क्योंकि इसकी सेल्स में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, सिकुड़ने फैलने की प्रॉपर्टी होती है और इसी वजह से बॉडी के डिफरेंट पार्ट में मूवमेंट होता है। और नर्वस टिश्यू का काम है, बॉडी में एक सिस्टम है नर्वस सिस्टम, जिसका काम है अलग। बॉडी में कुल दस सिस्टम होते हैं, उसमें से एक सिस्टम का नाम नर्वस सिस्टम है। तो अलग-अलग सिस्टम का अपना अलग-अलग वर्क है, लेकिन नर्वस सिस्टम और एक और एंडोक्राइन सिस्टम होता है जिसका काम है बॉडी के अदर सिस्टम को कंट्रोल करना, और इस कंट्रोल करने के लिए इसमें मैसेज का एक्सचेंज होता है, एक जगह दूसरे का मैसेज जाते हैं। तो नर्वस टिश्यू कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल से बॉडी में कोऑर्डिनेशन आता है, कोऑर्डिनेशन से बेटर परफॉर्मेंस मिलती है। उसके टिश्यू कैसे होते हैं, सेल्स कैसी होती है, इसकी चर्चा बाद में करते हैं। तो आते हैं पहले हम एपिथेलियल टिश्यू, जिसको एपिथेलियम भी कहते हैं। एपिथेलियल टिश्यू जो है ये किसी भी बॉडी पार्ट की सरफेस बनाते हैं। सपोज ये हमारी पूरी बॉडी स्किन से कवर्ड है, तो ये भी एक टाइप का एपिथेलियल का एग्जाम्पल है। या इंटरनल बॉडी पार्ट्स की बात करें, चाहे वो एलिमेंट्री कैनाल हो, चाहे हार्ट हो, चाहे लंग्स हो, वो किडनी हो, तो सबकी कोई ना कोई सरफेस तो होगी। या जैसे हम एक ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, ये मार्कर है, इसकी भी एक सरफेस अपनी है, ऐसी सरफेस बनेगा। खैर सरफेस को हमने दो पार्ट में जाना, एक आउटर और इनर, जहाँ भी सरफेस बनानी होगी। अब जैसे हम बात कर लें किसी पार्ट को ही देखें तो वहाँ पर भी दो सरफेस होती है। जैसे आपने ये देख लिया, ये एक कंटेनर है, तो यहाँ पर एक सरफेस बनी होगी और एक इसके अंदर जगह, तो अंदर से भी तो एक सरफेस बन गई, तो अंदर वाली सरफेस भी किससे बनेगी, ये भी जो है एपिथेलियम होगा, और जो आउटर सरफेस है ये भी एपिथेलियम है। तो एपिथेलियल टिश्यू क्या, group of cells which are situated on the outer and inner surface of different body parts. तो ये सरफेस रह करके सबसे बड़ा काम क्या करता है, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। जैसे हमारी स्किन में जो एपिथेलियम है, इसका काम है बाहर से जो जर्म्स हैं, पैथोजेंस हैं, ये एंट्री न कर पाएँ और इंटरनल बॉडी पार्ट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना। ऐसे जो ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स हैं उनकी इनर सरफेस पर होने से वहाँ से भी अंदर एंट्री नहीं होती है। तो मेन वर्क हो गया प्रोटेक्शन। अब ये प्रोटेक्शन का काम करेगा, सरफेस बनाएगा, लेकिन अलग-अलग बॉडी की जो सरफेस हैं वहाँ के कुछ वर्क स्पेसिफिक होते हैं, प्रोटेक्शन के अलावा भी कुछ वर्क होते हैं। अब उसके बेस पर एपिथेलियल टिश्यू को अलग-अलग ढंग से कैटेगराइज किया गया है, अलग-अलग ढंग से विद्वानों ने क्लासिफिकेशन किया है। तो पहले तो हम आपको एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग बताते हैं जो आपको क्लासिफिकेशन दिया गया है। एनसीईआरटी बुक में जैसा बताया गया है हम उसकी बात करते हैं, फिर अपने अकॉर्डिंग जो आपको याद हो सके, आसानी से समझ सके, वो क्लासिफिकेशन आपकी चर्चा करते हैं। तो यहाँ पर एक फिगर आप देखेंगे, वहाँ पर squamous epithelium, cuboidal epithelium, columnar epithelium, stratified.
स्क्वैमस या स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम। इस तरीके से क्लासिफिकेशन दिया गया। तो ये नाम तो आपको जानते रहना है, लेकिन आपके दिमाग में आए और आप आसानी से समझ सके एपिथेलियम को, तो एक दूसरा क्लासिफिकेशन आपको हम बताते हैं। इस बात पर ध्यान दीजिए, शायद आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और इनको तो समझेंगे ही, और पूरी तरीके से कहीं और से हेल्प बुक से भी आप पढ़ते हैं तो बात समझ में आए। तो हमने पहले क्या कहा, एपिथेलियल क्या करेगा, सरफेस बनाएगा। सपोज ये कोई सरफेस है, तो ये सरफेस चूंकि डिफरेंट बॉडी पार्ट सेल से बने हैं, तो यहाँ भी सेल्स होंगी, ये सेल्स हो गई। तो ये सेल की लेयर जो सरफेस पर है, सेल के ग्रुप को टिश्यू कहते हैं, तो ये सेल का ग्रुप हो गया जो सरफेस बनाता है, एपिथेलियल टिश्यू या एपिथेलियम तो हो गया। लेकिन एज पर रिक्वायरमेंट कहीं कहीं पर ये जो एपिथेलियल होती है, इसको फार्म करने वाली सेल एक लेयर में होती है, और कहीं कहीं पर इसकी थिकनेस कई सेल हो जाती है। यानी एपिथेलियम की थिकनेस सिंगल सेल हो सकती है या मोर देन वन सेल हो सकती है। अगर ये सिंगल सेल होती है, भैया यहाँ लिखा नहीं गया है, लेकिन हम आपको बता रहे कैसे समझें, कई बेस हैं क्लासिफिकेशन के। एक तो हो गया थिकनेस के बेस पर, यानी आप ऐसा कह सकते हैं type of epithelium on the basis of layer of cells. अगर सेल की लेयर के बेस पर देखें तो दो हो गया, एक तो हो गया सिंपल और एक को कहते हैं कंपाउंड या कॉम्प्लेक्स कह सकते हैं, या इसी को स्ट्रेटिफाइड कहते हैं। ये आपके समझने के लिए कह रहे हैं आप, ठीक है, जो पढ़ना उतना जानिएगा, लेकिन इससे वो समझना आसान हो जाएगा। तो सिंपल होगा और दूसरा कंपाउंड होगा या स्ट्रेटिफाइड होगा। स्ट्रेटिफाइड कह-, कब कहेंगे, जब ये कई लेयर से बना होगा। सिंपल कब कहेंगे, जब एक लेयर में रहेगा। एक क्लासिफिकेशन का बेस ये हो गया पहला, layer of the cells present in the epithelium, और दूसरा है shape of the cell, shape of the cell, cell का शेप क्या है। तो अगर ध्यान देंगे यहाँ जो नाम लिखा गया आपका काम चल जाएगा। जैसे यहाँ पर लिखा गया है क्यूबॉइडल, कॉलमनर। अब इससे कंपेयर कीजिए, क्या हम कहना चाह रहे हैं, स्क्वैमस एपिथेलियम तब कहते हैं जब ये एपिथेलियम फ्लैटेंड सेल से बना होगा, सेल प-, चपटी होती हैं, इनकी मेम्ब्रेन पतली होती है, आपस में सटी होती हैं। तो जब ऐसी सेल से बनता है एपिथेलियम उसे स्क्वैमस कहते हैं। खैर बुक में आपके लिए दिया गया है स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस।
आपके लेवल से सही हो सकता है, पूरी तरीके से हम सहमत नहीं हैं। अगर ये फ्लैटेंड सेल से बना होगा, सेल आपस में सटी होंगी और कई लेयर में होंगी तो स्ट्रेटिफाइड कहेंगे। लेकिन ये स्क्वैमस जो हम कह रहे हैं फ्लैटेंड सेल है, आपस में सटी सेल्स हैं, तो वो स्क्वैमस है, फ्लैटेंड सेल से बना एपिथेलियम स्क्वैमस है। अगर ये एक लेयर में होता तब इसे कहते हैं सिंपल स्क्वैमस एपिथेलियम, और अगर कई लेयर में होता तो स्क्वैमस तब भी कहते, तब कहते स्ट्रेटिफाइड। लेकिन यहाँ पर स्ट्रेटिफाइड को स्क्वैमस कह दिया गया है या स्क्वैमस स्ट्रेटिफाइड क्लासिफिकेशन। तो आप समझ लीजिए, यानी स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस क्या है, जब मल्टी लेयर्ड ऑफ सेल की थिकनेस होगी और ये सेल फ्लैटेंड होंगी, आपस में सटी होंगी। और सिंपल कब कह लेते हैं, जब एक लेयर में होती है। तो अब ये देखिए कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं कि स्क्वैमस एपिथेलियम का सिंपल का एग्जाम्पल क्या होगा। जैसे ईसोफेगस में एक क्वेश्चन भी आता, कई बार पूछा गया है। माउथ की या बक्कल कैविटी की जो इनर लाइनिंग है, मुंह में जो अंदर की सतह है वो भी स्क्वैमस से बनी है, तो सिंपल स्क्वैमस से। ऐसे जब पैटर्न ऑफ लेयर कई हो जाए, हमने इसलिए यहाँ पे लिख दिया कि आप भूले ना, और चाहे तो इसको नोट भी करते रहेंगे, सुविधा रहेगी, इसीलिए मैं ऑलरेडी लिख देते हो, लिखने में समय न लगे। तो पैटर्न ऑफ लेयर हो गई, इसको हमने कहा स्ट्रेटिफाइड। तो पहला बेस हो गया आपका लेयर ऑफ सेल के बेस पर, दो हो गया simple and compound are stratified, और दूसरा हमने बता दिया shape of the cell. Cell के शेप को अगर ध्यान दें तो हम क्या कह सकते हैं, एक तो हो गया फ्लैटेंड से बनेगा तो स्क्वैमस, अगर क्यूब शेप, क्यूबॉइडल शेप होगा सेल का, यानी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अगर समान हो, ऐसी सेल से कहीं की सरफेस बनेगी, कहीं एपिथेलियम बनेगा, उसे कहेंगे क्यूबॉइडल एपिथेलियम। तो क्यूबॉइडल नाम जो है इस शेप के बेस पर दिया गया है। ऐसे कॉलमनर एपिथेलियम किसे कहते हैं, जब ये सेल्स पिलर लाइक होती हैं, यानी कंपैरेटिवली इनकी लंबाई ज़्यादा होती है, चौड़ाई कम है, यानी इलांगेटेड सेल से जो एपिथेलियम बनती है, पिलर लाइक सेल से बनती है, उसी को कॉलमनर कहते हैं। खैर मैक्सिमम जो एपिथेलियम होता है वो इसी टाइप की सेल से बनता है। आपकी बुक में सीधे लिख दिया गया है कॉलमनर अंडर ब्रैकेट सिलिएटेड, तो ये सिलिएटेड एक एग्जाम्पल दिया गया है, लेकिन कॉलमनर से पिलर लाइक सेल से जो एपिथेलियम बनता है वो कई टाइप का होता है, ये इस पर डिपेंड करता है ये कॉलमनर पिलर लाइक सेल कैसा वर्क कर रही हैं। एक एग्जाम्पल दिया गया है, कभी-कभी इसकी फ्री एंड से हेयर लाइक स्मॉल स्ट्रक्चर निकल जाती है जिन्हें कहते हैं सीलिया। तो अगर कहीं पर सीलिया निकल आएगा तो इसे कहेंगे सीलिएटेड एपिथेलियम। ज़्यादातर ये कॉलमनर एपिथेलियम में सीलिया निकलता है, इसीलिए कह दिया गया कॉलमनर सीलिएटेड। लेकिन मान के चलिए ये सीलिएटेड ही नहीं होगा, और टाइप का हो सकता है। जैसे जो हमारे सेंस आर्गन्स हैं, सेंस आर्गन का मतलब स्किन है, आई है, नोज है, टंग है। तो यहाँ पर जो सरफेस होती है भाई, नोज से कहें आप किसी पर्टिकुलर स्मेल को जान लेते हैं, इसका मतलब जो इसकी इनर लाइनिंग है, जो एपिथेलियम है, वहाँ पर कुछ स्पेशल टाइप की सेल्स हैं। इन सेल के फ्री एंड से हेयर लाइक स्ट्रक्चर निकले हुए हैं, इन्हें कहते हैं सेंसरी हेयर्स। तो सेंसरी हेयर ही स्टिमुलस को, स्मेल को फील करते हैं। तो जहाँ पर ये रहेगा उसे कहेंगे सेंसरी एपिथेलियम। ऐसे जो ग्लैंड्स हैं उनसे किसी मटेरियल का सिक्रीशन होता है, अगर सिक्रीशन करने वाली एपिथेलियम कहीं होगी उसे ग्लैंडुलर कहते हैं। तो एक क्लासिफिकेशन का बेस हो गया लेयर के बेस पर, और दूसरा हो गया शेप के बेस पर, तीसरा हम कहते हैं फंक्शन। देखिए फंक्शन के बेस पर क्या होंगे, तो जैसे हमने कहा सेंसरी आर्गन्स के एपिथेलियम में ऐसी सेल्स होती हैं जिससे वो स्टिमुलस जान सकता है, आँख से लाइट की फीलिंग होती है, कान में हियरिंग साउंड को फील किया जा सकता है, टंग से टेस्ट को फील किया जा सकता है। तो यहाँ पर स्पेशल टाइप की सेल्स हैं जो कॉलमनर की मॉडिफाइड हैं, तो उसे कहते हैं सेंसरी एपिथेलियम। तो ये किसका टाइप हो गया, फंक्शन के बेस पर। अगर सीलिया हैं, जैसे कई ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स होती हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, इससे कोई मटेरियल का फ्लो होता है तो यहाँ पर सीलिया निकले होते हैं, ये मूव करते रहते हैं, इससे मटेरियल आगे बढ़ता रहता है। इस जैसे ट्रैकिया में है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, यूरिनरी ट्रैक्ट, तो जो बॉडी में ओविडक्ट फीमेल बॉडी में, तो जो स्ट्रक्चर्स होती हैं इनकी, इनकी इनर सरफेस से सीलिया निकले रहते हैं, उसे कहते हैं सीलिएटेड एपिथेलियम। सेंस आर्गन में सेंसरी एपिथेलियम, ग्लैंड्स में ग्लैंडुलर एपिथेलियम। ऐसे रिप्रोडक्टिव पार्ट में जहां पर गैमीट्स बनते हैं वहां पर होता है जर्मिनल एपिथेलियम। तो ये फंक्शन के बेस पर germinal epithelium, glandular epithelium, sensory epithelium या सिलिएटेड एपिथेलियम, ये डिफरेंट टाइप के फंक्शन हैं, उस बेस पर भी क्लासीफाई कर सकते हैं। तो अगर आप बात समझ गए तो ठीक है, नहीं समझे हैं तो कोई बात नहीं, इतना जानेंगे। इस बेस पर अगर केवल हम बताएं तो स्क्वैमस एपिथेलियम फ्लैटेंड सेल से बना है, जो स्ट्रेटिफाइड फॉर्म में यहाँ लिखा गया है, कई लेयर में हो जाए तो एक है तो सिंपल है, एग्जाम्पल दे दिया गया, जैसे स्ट्रेटिफाइड स्किन का एग्जाम्पल हो गया, स्किन में है, और बक्कल कैविटी में या माउथ में या इसोफेगस में स्क्वैमस सिंपल है। क्यूबॉइडल क्यूब लाइक शेप वाली सेल्स हैं, कॉलमनर में कई है, उसमें स्पेशली सिलेटेड दे दिया गया। तो this was all about the epithelial tissue or epithelium. तो मेन काम क्या हो गया, आउटर और इनर सरफेस बनाएगा, डिफरेंट बॉडी पार्ट का प्रोटेक्शन करेगा। इसके अलावा अलग-अलग एपिथेलियम में अलग-अलग वर्क हो सकते हैं। रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के एपिथेलियम में गैसियस एक्सचेंज के लिए बनी है, इंटेस्टाइन में ऐसी बनी हेयर लाइक स्ट्रक्चर जिसको विलाई कहते हैं, उससे एब्जॉर्प्शन में हेल्प मिल जाती है। अब हम आते हैं दूसरे टिश्यू की बात करते हैं, और ये टिश्यू है कनेक्टिव टिश्यू पर आइए।
जैसा नाम से क्लियर है कि ये कनेक्ट करता है दो पार्ट को। तो स्ट्रक्चर और फंक्शन के बेस पर इसको देखिए, स्ट्रक्चर अगर देखें generally connective tissues are made up of three its major component. Tissue है तो सेल तो रहेगा ही, सेल्स होता है। इसके अलावा जनरली इसमें एक फ्लूइड पार्ट इसका रहता है, इसे कहते हैं मैट्रिक्स। ये मैट्रिक्स हो गया। और तीसरी चीज फाइबर्स इसमें पाए जाते हैं। तो ये तीन टाइप की स्ट्रक्चरल पार्ट हैं कनेक्टिव टिश्यू के, सेल्स, मैट्रिक्स, फाइबर्स। ये अलग बात है कि अलग-अलग कनेक्टिव टिश्यू में जो मैट्रिक्स का नेचर है थोड़ा सा वेरी करता रहता है। ये जेली लाइक हो सकता है, ये फ्लूइड हो सकता है, इसकी क्वांटिटी ज़्यादा हो सकती है, कम हो सकती है, ये फाइबरस हो सकता है, और उसमें जो पाई जाने वाली सेल्स हैं उनके भी अलग-अलग टाइप हो सकते हैं। तो ये कॉमन स्ट्रक्चरल पार्ट हो गए। फंक्शन हमने क्या कहा, कनेक्टिव टिश्यू का काम है बॉडी पार्ट्स को आपस में कनेक्ट करना। अब कहाँ पर हैं या इसकी सेल्स कैसी हैं, इसके मैट्रिक्स का नेचर कैसा है, इसके बेस पर कनेक्टिव टिश्यू को अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया। अगर हम क्लासीफाई करते तो हमारे अकॉर्डिंग इसको हम ऐसा कहते कनेक्टिव टिश्यू के टाइप सिंपल कनेक्टिव टिश्यू और fibrous connective tissue, fibrous connective tissue, skeletal connective tissue and fluid connective tissue. चलिए ये हम क्लासिफिकेशन करते हैं, सिंपल, फाइब्रस और ये स्केलेटल एंड फ्लूइड। कब हम सिंपल कहेंगे? जनरली ये तीनों पार्ट्स उसमें पाए जाते हैं। फाइब्रस कब कहते हैं? जब फाइबर की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है। स्केलेटल तब कहते हैं जब मैट्रिक्स हार्ड हो जाता है और वो टिश्यू स्केलेटन बनाने में हेल्प करता है। फ्लूइड तब कहते हैं जब मैट्रिक्स की क्वांटिटी इतनी ज़्यादा हो जाती है, फ्लूइड पार्ट इतना ज़्यादा हो जाता है कि टिश्यू की सेल्स जो होती हैं इस फ्लूइड पार्ट में ये फ्लो करती रहती हैं, लिक्विडिटी आ जाती है, जैसे नदी में पानी के साथ छोटे-छोटे टुकड़े, वो सैंड पार्टिकल्स या और पार्टिकल्स बहते रहते हैं। जनरली आप जानते हैं कि जितने बॉडी पार्ट्स उसके टिश्यू वहीं पर हैं। आँख के टिश्यू आँख में, कान के टिश्यू कान में, नाक के टिश्यू नाक में, पैर के टिश्यू पैर में। लेकिन एक ऐसा टिश्यू होता है जिसमें फ्लूइड पार्ट ज़्यादा हो जाता है, उस वजह से इसकी सेल्स भी उसी में फ्लो करती रहती हैं। तो इसका एग्जाम्पल है ब्लड। बट ब्लड भी एक टाइप का टिश्यू है, सेल से बना है। तो ये क्लासिफिकेशन होता। फिर सिंपल में आपको हम दो कैटेगरी बता देते, एक एरियोलर और एक एडिपोज। लेकिन एन बुक के अकॉर्डिंग जो टिश्यूज दिए गए हैं वो ये चार टाइप के टिश्यू आपको जानने हैं, areolar tissue, adipose tissue, skeletal tissue और फ्लूइड टिश्यू। तो हमें इसी के बेस पर बताना भी है। और बेसिक पहले आप जान लें, फ्लूइड टिश्यू हमने बता दिया कि जब इसमें मैट्रिक्स की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, लिक्विडिटी बढ़ जाती है, सेल्स फ्लो करने लगती हैं, तो फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। यानी टिश्यू फ्लूइड जैसा होता है, सेल्स एक जगह फिक्स नहीं है, पूरी बॉडी में टहल रही है। स्केलेटल तब कहेंगे जैसे इसका एग्जाम्पल हो गया स्केलेटल, बॉडी का स्केलेटन दो चीज़ से बना है, एक बोन और एक कहते हैं कार्टिलेज। तो कार्टिलेज और ये इसके एग्जाम्पल हो गए। ऐसे फाइब्रस में फाइबर की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है। ये फाइबर जनरली इन अगर अंदर पढ़ेंगे तो पाएंगे ये कोलेजन फाइबर होते हैं, इलास्टिन फाइबर होते हैं। जब कनेक्टिव टिश्यू में फाइबर्स की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है उसे फाइबरस कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। और ये फाइबरस कनेक्टिव टिश्यू में दो नाम आपको जानना है, एक को कहेंगे टेंडान और दूसरा है लिगामेंट। ये दो टाइप के फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू। तो अब आप जान लीजिए, सिंपल में आप ये दो जान लीजिए, यानी सिंपल याद करने की सुविधा के लिए बता रहे हैं। आप अपने दिमाग में क्या बनाएंगे, सिंपल वाला, सिंपल वाले में दो एरियोलर और एडिपोज, स्केलेटन बनाने वाला बोन और कार्टिलेज, स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू हो गए। और ब्लड और लिम्फ फ्लूइड का एग्जाम्पल हो गया, ब्लड भी एक टिश्यू है और लिम्फ भी टिश्यू है। तो भैया ये ब्लड और लिम्फ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू के एग्जाम्पल हो गए। अब चूंकि आप अपनी किताब में या जब देखते हैं तो ये नाम मिलते हैं, तो इनको कैसे आप समझ पाएंगे उसकी बात को देखिए। <clears throat> Areolar connective tissue वो कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसमें ये लूजली अरेंज्ड होता है, सेल्स के बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए इसे एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू कहते हैं। और बुक में इस लिगामेंट और टेंडन को इसी का पार्ट दिया गया है। जैसे स्किन के नीचे देखें, मसल्स में देखें, अराउंड ब्लड वेसल्स देखें, ब्लड में blood vessels, artery, vein, capillaries होती हैं। तो यहाँ पर जहाँ ब्लड वेसल्स होती हैं, नर्व्स होती हैं, तो यहाँ पर इनको प्लेस मिल सके इसलिए ज़रूरी है इसकी सेल्स थोड़ा दूर हों, लूजली अरेंज्ड हों, जिससे इनका नेटवर्क इसमें इजीली, अगर ये कॉम्पैक्ट होती तो इसमें एक दिक्कत होती ब्लड वेसल्स के लिए, स्थान न मिल पाता, नर्व्स के लिए नहीं, तो एरियोलर में फैले रहते हैं। तो ये स्किन के नीचे है, मसल्स में है, ब्लड वेसल ये हो गई तो इसके सराउंडिंग में चारों ओर है, ये एरियोलर हो गया, ये लूजली अरेंज्ड होता है, तो ये हो गया लूजली अरेंज, जिसमें सेल्स मैट्रिक्स तो फाइबर्स कम मात्रा में, कहीं कम कहीं ज़्यादा होता है, तो इसीलिए इसका क्लासिफिकेशन दे दिया कि अगर उसमें फाइब्रस ज़्यादा हो जाएंगे तो टेंडन और लिगामेंट का फॉर्म कर लेगा, लेकिन हमने उसको फाइब्रस नाम कहते हैं, जिससे आपको याद करने में थोड़ी सुविधा हो। आइए आते हैं एडिपोज टिश्यू पर।
एडिपोज टिश्यू ऐसे कनेक्टिव टिश्यू को कहते हैं जिसकी सेल्स में फैट ग्लोब्यूल्स, फैट का डिपोजिशन हो जाता है। जानते हैं कि जो एक्स्ट्रा एनर्जी से अतिरिक्त फूड मटेरियल होता है जनरली बॉडी में ये फैट के फॉर्म में स्टोर किया जाता है। खैर इसके कई पर्पज हैं, बॉडी का टेम्परेचर भी कंट्रोल करने में हेल्प करता है और साथ-साथ ये स्टोरेज फूड का भी काम करता है। तो फैट का स्टोर करने वाली सेल्स जो होती हैं उन्हीं के ग्रुप से बनता है adipose tissue. Position below the skin है और जो डिफरेंट इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनके बीच-बीच में भी ये एडिपोज टिश्यू पाया जाता है। इसकी सेल्स में फैट का कलेक्शन होता है। तो मेजर पॉइंट क्या ध्यान देना है, लूजली अरेंज्ड होगा तो एरियोलर है, फैट का कलेक्शन होगा ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में, छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में, तो उसे कहेंगे एडिपोज टिश्यू। और स्केलेटल का मतलब जो बॉडी का स्केलेटन बनाते हैं, कंकाल बनाते हैं, तो बॉडी का कंकाल इंटरनल सपोर्ट किससे मिला हुआ है, बोन से बना है और कार्टिलेज से बना है। तो ये बोन और कार्टिलेज स्केलेटल कनेक्टिव टिश्यू कहलाते हैं। क्यों इनमें ये स्केलेटल बनाने की कैपेसिटी आ गई, हार्ड हो गए, due to its matrix. Matrix इसका ऐसा है इसलिए ऐसा हो गया। कभी-कभी पूछा जाता है कि ये बोन और कार्टिलेज में डिफरेंस क्या है, तो ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बता देते हैं कि बोन कंपैरेटिवली हार्ड होती है, फ्लेक्सिबल नहीं होती है। और ये कार्टिलेज जो है, दो नाम ध्यान दे रहे हैं, बोन और कार्टिलेज। कार्टिलेज में फ्लेक्सिबिलिटी होती है और ये उतना हार्ड नहीं होता। जैसे कान जो है, ये ईयर पिन्ना एक्सटर्नल जो एयर होता है, इसके अंदर भी ढांचा है, लेकिन इसको मोड़ ले रहे हैं, इसलिए मोड़ ले रहे हैं कि इसके अंदर का जो स्केलेटन है, हाथ में जो स्केलेटन है जो बोन से बना उससे डिफरेंट है, मुड़ जाएगा। नाक में यहाँ पर कार्टिलेज है तो ये फ्लेक्सिबल है, ये हार्ड है। और बोन में जो सेल्स पाई जाती है उनकी सेल्स को ऑस्टियोसाइट कहते हैं, और कार्टिलेज में जो सेल्स पाई जाती है उन्हें कॉन्ड्रियोसाइट कहते हैं। और इनकी जो हार्डनेस है, जो फ्लेक्सिबिलिटी है, ये स्पेशल टाइप के प्रोटीन के नाते है। बोन में जो पाई जाती है प्रोटीन उसका नाम ओसिन है, और कार्टिलेज में जो प्रोटीन पाई जाती है उसका नाम कॉन्ड्रिन है। ऐसे कई डिफरेंस है, ये मेजर इतना डिफरेंस आपके लेवल से सफिशियंट है। अब आते हैं ये टेंडन और लिगामेंट, जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू कहे जाते हैं, आपके यहाँ एरियोलर का ही पार्ट बना दिया। ये टेंडन और लिगामेंट का फंक्शन आपको जानना है, भूलना नहीं, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Tendon and ligaments are the fibrous connective tissue. इनका काम क्या है, कनेक्टिव टिश्यू है तो कनेक्ट करने का काम करेगा, कनेक्ट करता है। दो टर्म आपको जानना है, एक बोन और एक मसल। ये दो वर्ड जान करके ही इनको बता सकते हैं टेंडन और लिगामेंट को। टेंडन क्या करता है, ये बोन को मसल से जोड़ता है, यानी tendon are those fibrous connective tissue are type of areolar tissue which connect bone to muscle. Bone को मसल से जोड़ने वाले कनेक्टिव टिश्यू को टेंडन कहते हैं। जबकि लिगामेंट क्या है? Ligament join the bone to bone, bone को बोन से जोड़ने वाला, बोन को बोन से लिगामेंट जोड़ता है और बोन को मसल से टेंडन जोड़ता है। काम बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, ये भी कनेक्टिव टिश्यू है। तो सारे कनेक्टिव टिश्यू हो गए। अब थोड़ी सी चर्चा फिर से आपको फ्लूइड पर करते हैं, जिसमें लिक्विडिटी आ गई, मैट्रिक्स की क्वांटिटी ज़्यादा हो गई। फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू में आपको जानना है ब्लड और लिम्फ। इसमें ज़्यादा नहीं बताएंगे, ये आप पहले से भी पढ़े हैं कि ब्लड, बात आती है क्यों ये टिश्यू है, क्यों ये फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है और ये कनेक्ट कहाँ कर रहा है। कभी-कभी लोग पूछ लेते हैं। तो पहली बात हमने देखा कि तीन चीज़ें होनी चाहिए, सेल्स होनी चाहिए, मैट्रिक्स होना चाहिए और फाइबर होना चाहिए, ज़्यादा कम जो भी रहे। तो ब्लड में कहाँ है, आप कहते हैं कंपोनेंट अगर ब्लड का देखें तो ब्लड के कंपोनेंट में आप कहते हैं सेल्स होती हैं। सेल्स माने यही आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट तो आपने सुना ही है। आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट ये सेल्स हैं जो ब्लड में पाई जाती हैं और टिश्यू सेल से बनता है, पहली चीज़। और इसका जो फ्लूइड पार्ट होता है इसे कहते हैं प्लाज्मा। तो ब्लड में दो चीज़ें होती हैं, एक तो सेल्स और दूसरा प्लाज्मा। अगर परसेंटेज देखें तो सेल्स जो है 45% होती हैं, प्लाज्मा 55% होता है। अब प्लाज्मा में 90 से अधिक परसेंट वाटर का होता है, 10% में इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेज होते हैं। आरबीसी का काम है हीमोग्लोबिन के नाते ऑक्सीजन के ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। डब्ल्यूबीसी हमारी बॉडी के सोल्जर कहते हैं, जर्म्स के अगेंस्ट रखते लड़ाई करते हैं, जो पैथोजन बीमार बनाते हैं उसको ख़त्म करते हैं। प्लेटलेट ब्लड के कागुलेशन में हेल्प करता है। तो इसी से बाद में फाइबर, जैसे कोई ब्लड वेसल है, यहाँ फट गई, ब्लड निकलने लगा, कुछ देर के बाद ऑटोमेटिक क्यों रुक जाता है, क्योंकि यहाँ पर फाइब्रस स्ट्रक्चर आ जाती है, इसी कहते हैं ब्लड कागुलेशन और ब्लड क्लटिंग। तो प्लेटलेट क्लटिंग में हेल्प करता है, ये बॉडी को डिजीज से प्रोटेक्ट करता है और ये हीमोग्लोबिन के नाते, इसी में हीमोग्लोबिन होता है, इसी कारण रेड कलर होता है ब्लड का। तो ये ब्लड और इसके डिफरेंट पार्ट हो गए। अब बात आती है कनेक्टिव टिश्यू क्यों है। तो पार्ट को जोड़ने के दो तरीके हैं। एक तो आपने कहा गम ले लिया, फेविक्विक ले लिया, ये दो पार्ट है, इनको आपने जोड़ दिया। एक होता है कहते हैं हम किसी स्कूल से जुड़े हैं, संस्था से जुड़े हैं, तो क्या वहाँ बधे हैं? बधे नहीं हैं। जैसे आपने कहा ऑक्सीजन लेते हैं लंग्स में, लंग्स से डिफरेंट पार्ट में ऑक्सीजन जाती है। पैर को भी ऑक्सीजन चाहिए, आँख को भी ऑक्सीजन चाहिए, लेकिन हम ऑक्सीजन इन्वायरमेंट से या एटमॉस्फेयर से केवल लंग्स में लेते हैं, तो लंग्स से डिफरेंट बॉडी पार्ट तक कौन ले जाता है? ब्लड है। डिफरेंट बॉडी पार्ट की सेल्स कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करती हैं, लेकिन निकलता है बॉडी के बाहर कार्बन डाइऑक्साइड केवल लंग्स से। तो डिफरेंट बॉडी पार्ट से लंग्स तक कौन लाएगा? ब्लड लाएगा। तो आप ऐसा कह सकते हैं ऑक्सीजन पाने के लिए डिफरेंट बॉडी पार्ट लंग्स से जुड़े हैं किसके जरिए? Through blood.
ऐसे डिफरेंट बॉडी पार्ट अपनी कार्बन डाइऑक्साइड को भेजने के लिए जुड़े हैं किससे? थ्रू ब्लड। भोजन आपने लिया एलिमेंट्री कैनाल में, जबकि उसके पार्टिकल्स जो है, जो न्यूट्रिएंट्स हैं, कहाँ रिक्वायर्ड हैं? Everywhere there is living cell, there is requirement of nutrients. जो आपने फूड ले लिया वो डिफरेंट बॉडी पार्ट को इंटेस्टाइन से कैसे मिलते हैं? By blood. तो this was all about the epithelial tissue and connective tissue. और प्रयास यही होगा, यही आपके इस टेस्ट का टॉपिक होगा। दो टिश्यू बचे हैं, खैर इसको हम बता देंगे, लेकिन ये अगले टेस्ट में रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद।